हाई गाइस कैसे हैं आप तो गाइस सबसे पहले आपका बहुत बहुत शुक्रिया जो आप मेरे चैनल को इतना ज़रा स्पोर्ट कर रहे हैं और प्यार दे रहे हैं आगे भी ऐसी स्पोर्ट करते रहेगा और मैं आपके लिए ऐसे ऐसी कंटेंट लेके आता रहूँगा तो चलिए देर कीए बिना आज की वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तो आज का हमारा टौपिक है How To Close Bluetooth Toggle and Wi-Fi Toggle in Control Center जी हां आप Bluetooth और Wi-Fi का Toggle कंट्रोल सेंटर में कैसे close कर सकते हैं ये तो आपको भी बता है जब भी आप यहां से control center से Bluetooth या Wi-Fi के toggle को off करते हैं बट यहां से तो show रहता है आपको off है बट वो background में हमेशा on रहता है यह देखी Bluetooth भी on रहेगा और Wi-Fi भी on रहेगा इसका क्या negative impact पड़ता आपके phone पे आपके phone की battery drain होने लग जाती है जब background में यह दोनों toggle on रहेंगे तो आज मैं आपको बताऊंगा यह आप कैसे close कर सकते हैं और इसके लिए आपको अपना phone jailbreak करने की भी जुरूद नहीं है दोस्तो सबसे पहले आपने क्या करना है यह shortcut app में चले जाना है आपने जो app store पे बिलकुल free है और आपके phone में by default भी install होती है अगर आपके phone में install नहीं है तो मैं इसका link आपको description में भी upload कर दूँगा आप download कर सकते हैं उसके बाद जब आप इसको open कर लेंगे open करने के बाद यहाँ पर यह option सागी 3 आपने क्या करना है all shortcuts में जाना है जब आप all shortcuts में चले जेंगे यह उपर corner पर यह plus का sign दिख रहा है आपको आपने इस पर click कर देना है अब यहाँ पर यह add action का option आ गया अब यहाँ पर आपने click करना है अब यहाँ पर काफी सारी options आ गी है आपने क्या करना है उपर search for apps है यह यहाँ पर आपने जाके wifi का search कर देना है यह देखी जैसे ही मैं wifi type करूँगा यह three options आ गई है अब यहाँ पर यह लिखा रहा है set wifi अब आपने इस पर click कर देना है यह यहाँ पर यह toggle बना हुआ गया turn wifi on लेकिन हमने तो off रखना है तो आपने इसको off कर देना है अब आपने क्या करना है next का button दबाना है अब यहाँ पर यह हमसे toggle का नाम बुच्छे का क्या रखना है हमने wifi off रखना है यह देखी अब यहाँ पर यह इसका अगर आप sign भी change करना चाहिए color भी change करना वो भी हो जाएगा मैं अगर कोई भी symbol ढूटना चाहूँ suppose करो मैं wifi का symbol लगाना चाहरा हूँ इस पर तो मैं वो भी set कर सकता हूँ अगर इसमें wifi का symbol है यह देखी मैं आपको दिखाए यह देखी यहाँ पर यह wifi का symbol आ गया है अब मैंने suppose करो यह choose कर लिया अब इसका color मैंने suppose करो blue रखना है तो मैं यह done कर दूँगा यह देखी अब मैंने इसको भी done कर दिया अब यह three जो dot आ रहे हैं इस पर यह रेखिए corner पर आपने इस पर click करना है अब यहाँ पर यह दुबारा से three dot पर click करके यह रेखिए यहाँ पर यह option आ गया add to home screen आप चाहें इसको यहाँ से add to home screen भी कर सकते है home screen पर आपके wifi का एक icon मना हुआ जाएगा यह देखिए जैसे मैं click करूँगा done करूँगा यह देखिए add to home screen हो गया है यह home screen पर यह देखिए toggle आ चुका है अब यह देखिए यहाँ से wifi on है अगर यह देखिए मैं इसको off भी करता हूँ तो आपको मैं दिखा भी दूँ जब आप wifi के उसमें जाएंगे setting में यह देखिए पिछे आपका turn on रहेगा अब यह देखिए मैं जैसे toggle पे off press करूँगा तो यह wifi आपका background से भी off हो जाएगा यह देखिए यहाँ पर लिखा हुआ आ रहा गया turn wifi off और यह देखिए यहाँ से भी cross बना हुआ आ गया है अब मैं आपको setting में भी जाके दिखा दूँ यह देखिए यहाँ से भी wifi off हो चुका है अब on करना है उन तो जैसे हम normal करते हैं वैसे ही हो जाएगा यह देखिए यहाँ भी on हो चुका है wifi अब अब यह देखिए यहाँ पर भी wifi on हो चुका है off करना है जैसी press करूंगा यह देखिए यह यहाँ से भी turn off हो चुका है और यहाँ से भी आपको बार बार वाई फाई के अंदर जाके क्लोज करने की जुरुत में है सीधा आप यहां से भी क्लोज कर सकते हैं अगर आप चाते हैं इसको अलग से विजिट सेक्शन में आपने अपलाई करना है तो वो भी ऑप्शन है यैसे ही आपने यह देखिए विजिट सेक्शन में गए जैसे यहां पर आप खाली स्क्रीन पे टैप करेंगे तो भी ऑप्शन आ जाएगा प्लस का यह देखिए अब हमने क्या करना है यहां पर सर्च विजिट आ गया है ऐसी मैंने सर्च विजिट पे क्लिक किया मैंने शॉट कर्ण करना चाहें चूस कर सकते हैं यहां पर अपने क्यों जहां पर बलैंक स्क्रीन होगी वहां पर कर सकते हैं यह देखिए जैसी मैं on करूंगा यह इसको off कर देगा यह देखिए अब इसको delete करना चाहूं विजिट को यहां से भी हो जाएगा यह आपका as it is रहेगा अगर आप यहां पर भी visit assign करना चाहते हैं side में तो यहां पर भी आपने ऐसी प्रेस किया ऐसी shortcuts अपनाया rectangle shape यहां पर यह देखिए यहां पर भी आपका आचुका है यह देखिए यहां से wifi on किया यहां से भी मैं close कर सकता हूं यह देखिए दोनों options है आप चाहिए यहां से इसको delete भी कर देंगे तो भी यहां पर visit section में रहेगा चलिए अब बात करते हैं Bluetooth कैसे आप off कर सकते हैं तो दोस्तो Bluetooth को off करने का भी same ही method है फिर से हम shortcuts में गए यहां पर यह आपने फिर से plus के sign पे click किया add action button यहां पर आपने search किया set Bluetooth यह देखिए यहां पर turn on है Bluetooth इसको आपने turn off रखना है अब आपने फ्री कॉलन पर click किया यहां पर shortcut का नाम लिखना चाहें अगर इसमें भी आप कोई color देना चाहें वो दे सकते हैं glyph कोई भी अगर आप symbol चूज़ करना चाहें तो वो भी आप अपने according चूज़ कर सकते हैं कुछ भी आप रख सकते हैं suppose करो मैंने यह दे को cross का रख लिया अब मैंने done किया add to home screen कर दिया इसको यह रिखिए add कर दिया यह देखिए home screen पे भी add हो चुका है यह देखिए अब मैं जैसे देखिए bluetooth on है अगर मैं इसको यहां से off करूंगा यह भी दिखा दू मैं आपको setting में जाके यह off नहीं होता पीछे background में on रहता है इससे आपकी battery बहुत ज़्यादा drain होती है अब मैं supposed करूँ इसको off करना चाहता हूँ तो मैं यह रिखिए यहां पर जैसी मैं click करूंगा यह रिखिए bluetooth turn off हो चुका है मैं आपको setting में भी जाके दिखा दूँ यहां से भी देखिए यह turn off हो चुका है on करना है ऐसी जैसे normal हम on करते हैं on रहेगा off करना है तो ऐसी जैसे मैं click करूंगा यह रिखिए यह turn off हो चुका है यह रिखिए अब ऐसी अगर आप इसको visit section में भी लाना चाहते हैं यह रिखिए यह अपने आप by default आ चुका है bluetooth यह रिखिए on करेंगे तो bluetooth on show होगा हमें अगर मैं यह control center से off करूंगा तो नहीं यह off होगा off करने के लिए यह देखिए यहां से मैंने off किया है यह background में फिर भी on है off करने के लिए यहां तो आपको यहां से toggle press करना पड़ेगा यह देखिए यह off हो चुका है यहां यहां से भी आप off कर सकते हैं यह देखिए तो आई hope guys आज का आपको मेरा tutorial पसंद आया होगा अगर पसंद आया होगा तो वीडियो को like और subscribe करना मत भूलना और जो मेरे channel पर नहीं आये हैं प्लीज आप मुझे subscribe कर लें ताकि आने वाले content का आपको पता चलता रहे जो भी updates आ रही हैं अभी के लिए इतना ही धन्यवाद